हलो दोस्तों आप सभी का इस वीडियो में दिल से स्वागत है आज हम इस्टारफिस के बारे में बात करेंगे लेकिन इस्टारफिस के बारे में जानने से पहले चेनल को सस्क्राइब नहीं किया हो तो सस्क्राइब करें लाइक करें और वीडियो में अंततक बने रही है इस्टार फीस एक समुद्रिय जीव है जो सभी महासागरों में पाई जाती है दुनिया भर में इसकी 2000 से अधिक प्रजातिया पाई जाती है इस्टार फीस को कई नामों से जाना जाता है जैसे तारा मीन, सी श्टार, तारा मचली आदी के नामों से जाना जाता है इसकी तारे जैसी आकरती होने के कारण इसे इस्टार फीस कहा जाता है इस्टार फिस समुद्र में 6000 मिटर की गहराई तक जा सकती है इस मचली के सरीर के बीच की हिस्से में एक डिस्क देखने को मिलती है इस मचली को जिव फिस के नाम से भी जाना जाता है मगर वेग्यानिक इसे मचली नहीं मानते क्योंकि इस मचली में और मचलीयों के जैसे पंक नहीं होते या तो कोई गलफड़ा नहीं होता है इस फिस में जो डिक्स देखने को मिलती है उसमें पाज भुजाये होती है और कई मचलीयों की भुजाये 40 तक भी हो सकती है क्या आप जानते हैं कि इस्टार्फिस की कोई भुजाय दिनष्ट हो जाती है तो नई भुजा विक्सित हो जाती है और प्रत्तेक भुजा के सिर्ष पर छोटी शुक्ष्म आखे होती है ये मचली अपनी भुजाओं के कारण कुछ-कुछ आक्टोपस की तरह भी दिखाई देती है तथा इस्टार्फिस का जन्मा 45 करोड साल पहले हुआ था इस्टार्फिस को अलग-अलग रंगों में देखा जा सकता है और इसकी भुजाय भी अलग-अलग देखने को मिल सकती है इस्टार्फिस इस्टार के आकार के अकेशे रूकी होते है अर्थात इनमें हड्डिया नहीं होती है और इनकी लंबाई 12 इंच तक की होती है इस्टार्फिस का वज़न अधिकतम 5 केजी तक का होता है इस्टार्फिस की कुछ प्रजातियों का वज़न 80 ग्राम तक भी हो सक क्या आप जानते हैं कि इस्टारफीस के पास दिमाख नहीं होता है और इसका मुह उसके सरीर के निचली तरफ इस्थित होता है आम तोर पर इस्टारफीस बहुत धिमिक गती से चलने से वे जब समुद्र की लहरों के साथ किनारे पर आ जाती है तो उसको अन्य मचलिया सार केकडो मनुश्यों और पक्षियों सहीत कई अन्य जानवरों का आसानी से सिकार बन जाती है क्या आप जानते हैं कि वर्तमान में तेजी से नश्ट होते आवास या प्रदुशन के कारण इस्टारफीस इकाइनो डरमेटा संग का और प्रश्टिय वनसी प्रानी है यहां के इस्टारफीस के बारे में जानकारी अच्छी लगी हो तो कमेंट बोक्स में जरूर बताएं और हमारे अपने चैनल लेनिवल फेक्स को सस्क्राइब करें बेल आइकान को बजाए लाइक करें और अपने दोस्तों को सेर करें